हेलो फ्रेंड, नमस्कार। cook with sneha पर आपका स्वागत है। सुबह के समय हम लेडीज़ जानते हैं कि कितनी भागा दौड़ी रहती है। जिसके घर में मेड आती है तो मेड की भी एक प्रॉब्लम बनी रहती है और बच्चों की भागा दौड़ी, टिफ़िन, हस्बैंड की टिफ़िन की पैकिंग और ख़ुद का एक्सरसाइज या स्वास्थ्य, तो इन सारी चीज़ों को हम कैसे मेंटेन करें फ्रेंड्स। पहले मैं morning में जब उठती हूँ तब सारे झाड़ू लगाकर और कचरे को पूरी तरह से बाहर कर देती हूँ। उसके बाद ही हम किचन में आते हैं नहाकर। नहाकर आने के बाद पहले मैं स्टार्ट करती हूँ अपने इंडक्शन को, दूध गर्म करती हूँ। पर आज मैंने मट्ठा तैयार कर लिया था फ्रेंड, और उसका मक्खन निकाल कर मैंने हाई हीट पे रख दिया इंडक्शन पर। देखिए हो गई ना एक मिस्टेक। छोटे से चम्मच से मक्खन निकाला था, चम्मच कढ़ाई में डाल दिया और ये पूरी तरह से हमारी कढ़ाई में चला गया। तो ये गलती हो गई बाय the mistake, जल्दी जल्दी पर छोड़िए। अब आगे चलती हूँ, आपको दिखाती हूँ। प्लेटलेट्स कम हो गया है थोड़ा सा हस्बैंड का, तो हमने लिया है गिलोय, और एलर्जी की भी प्रॉब्लम रहती है, और थोड़ा सा पपीते का पत्ता। अब कूटूंगी और इसका काढ़ा बनाऊंगी। वैसे तो मैं जनरली पूरे मसाले लेती थी और थोड़े से गुलाब की पंखुड़ी और अदरक का morning में काढ़ा बनाती थी, जिससे कोलेस्ट्रॉल वगैरह हाई ना हो सके। देखिए बातों ही बातों में हमारी ये घी तैयार होके एकदम ठंडी हो गई फ्रेंड्स। जब ठंडी हो गई तभी मैंने इसे छन्नी से, प्लास्टिक की छाना है, आप ये मत सोचिएगा कि गरम-गरम घी मैंने छान दिया है फ्रेंड्स। चार पांच छन्नियाँ हैं पर सारी छन्नियाँ गंदी थी, मेड साफ कर रही है। और इस तरह से कढ़ाई में जब छान लिया तो हमने सत्तू पीसा था फ्रेंड्स, उसके video का लिंक भी मैं दे दूंगी। तो घर में कैसे मैंने चने और, उम, जौ के सत्तू पीसे और हेल्दी सत्तू अपने घर में बनाए। इसे गर्मियों में भी आप बना के पी सकते हैं, पर मैंने आज लड्डू बनाने के लिए रखा। ये देखिए, एक दिन मैंने आपको सूजी वाला तड़का तैयार करके बताया था, वो सूजी थी, दो तीन बार बन चुकी थी फ्रेंड्स, ये तीसरी बार थोड़ा कम था तो मैंने सोचा लाओ ये सूजी, तड़के वाली सूजी को अलग से तड़का नहीं देना पड़ेगा, समय बच जाता है। इस तरह से अगर हम पहले राई, करी पत्ता वगैरह का तड़का दिए रहें तो morning में इन्हें करना बहुत आसान होता है, यानी प्रीमिक्स बनाकर रख लें। आप इससे उपमा वगैरह भी बना सकते हैं। जो फ्रेश मट्ठा तैयार था उससे मैंने इसका बैटर तैयार किया और थोड़ा सा पानी डालकर अब हम इसे रेस्ट पर रख देंगे फ्रेंड्स। तब तक बड़ी बड़ी चॉप की हुई टमाटर थोड़े बड़े चॉप हो गए थे। morning में ही सलाद काट के भी मैंने फ्रिज में रख दिया और इस तरह से ताकि काम एक साथ हो जाए। अब मैंने जो सलाद काटा था तो मूड बदल गया, क्योंकि पहले प्लान कर लेना चाहिए फ्रेंड, पर नाश्ता जब भी मैं प्लान करके नाश्ता बनाती हूँ तो एकाएक मेरा मूड चेंज हो जाता है और फिर मैं तुरंत दूसरा नाश्ता तैयार करने लगती हूँ। आज तो मैंने सोचा था ओट्स बनाऊंगी, पर मेरा तुरंत ध्यान गया कि सूजी की और बेसन की इडली बनाऊं, क्योंकि बेसन की को हम डिब्बे में रखने जा रहे थे तो फटाफट तुरंत ही ख्याल बदल गया। ऐसे ही नाश्ते बनाते समय मूड और ख्याल बदल जाता है तो हम कुछ ना कुछ नया बना लेते हैं। थोड़ी सी हल्दी मसाले वगैरह डालने के बाद इसे हमने फेंट लिया और फेंट कर ढक कर रख दूंगी। तब तक ये जो चॉपर है इसे भी धुल कर तुरंत पोंछ लूँगी, क्योंकि बार बार दाई जब धुलती है तो थोड़े से गंदे धुल देती है और कवर वगैरह इसके ख़राब हो जाते हैं, बार बार स्क्रैचेस पड़ जाते हैं, तो हमें थोड़ा सा खुद ही वॉश कर लेना चाहिए। ये थोड़ा सा पुदीना है, धनिया है और थोड़े से हम इसके अंदर मसाले बनाए थे टमाटर वाले, तो उसी के अंदर हमने डाल दिया ये नारियल का बुरादा और फटाफट चटनी अपनी पीस ली। लहसुन थोड़े छिलके वाले दो तीन जवे डाले थे और बारीक सी चटनी पीस ली। बहुत टेस्टी चटनी बनकर तैयार है। और मट्ठे वाली कटोरी में ही इसे फटाफट हम निकाल दे रहे हैं, नई कटोरी का यूज़ नहीं करेंगे। इस तरह से थोड़े-थोड़े काम को हम बचत कर सकते हैं अपने समय का। और उसमें ये जो ढक्कन मिक्सर का है फ्रेंड, ये अच्छे से उसके रबड़ अंदर से लूज़ हो गया था, फंस जाता है तो खुल नहीं पाता, तब मैं इस तरह के ढक्कन लगाकर चटनी पीस लेती हूँ। और देखिए मैंने जार धुलकर इसको अच्छा सा परफेक्ट चटनी बना लिया। अब हमने लिया है जो कूटा था आपके आगे दिखाया था खलबट्टे में, अब इसकी हम काढ़ा बनाएंगे। तो हम पहले ही बर-, वो बर्तन को धुल लिए थे इसके, पर हमने जो कुटना था वो उसे नहीं धुला था। अब तेज़ आंच में इसे हम पकाएंगे, थोड़ा सा मीडियम फ्लेम रखते हुए। अब इस तरह से आप इसे रख सकते हैं, पर इस तरह से रखने पर ये गिरने का डर है। तो फ्रेंड्स देखिए मैं कैसे इसे रखती हूँ। मैं एक कपड़ा लेती हूँ किचन का और इसमें अच्छे से ये कपड़ा साफ है, ये पूरी तरह से कवर कर लूँगी, ताकि जब भी मुझे यूज़ करना पड़े तो फिर मैं इसे तुरंत निकाल कर यूज़ कर सकूँ, मुझे धुलने की ज़रूरत नहीं पड़े। है ना मज़ेदार सी kitchen tips. अब किचन में हमारे देखिए काढ़ा बन ही रहा है, तब तक मैंने पानी भी लगा दिया है और काढ़ा तैयार हो गया। पानी जग में भर के रख लेंगे।
और फिर हम इस तरह से काढ़े को निकालेंगे फ्रेंड। तब तक आपको बताया था छन्नी यूज़ थी, छन्नी धुल ली गई। इस तरह से छोटे छोटे हम नैपकिन्स लेते हैं या टॉवल कॉटन के, उस पर हैंडल लगा देते हैं। सॉरी हैंडल नहीं, छोटा सा कपड़ा जिसे ये आसानी से कहीं भी टांगा जा सके, फोल्ड करने की प्रॉब्लम ना हो। यूज़ करने के बाद आप इसे टांग दीजिए। ये थोड़ा सा काढ़ा बन गया। काढ़ा मैं नहीं पीती हूँ फ्रेंड्स, ये काढ़ा मेरे हस्बैंड के लिए है क्योंकि मुझे काढ़ा पीना बिल्कुल पसंद नहीं है। अब जग भर गया, तब तक मैंने दूध रखा है गर्म होने को, थोड़ा सा निकाल के जग में। पूरा दूध गर्म करती फ्रिज का तो काफ़ी गैस या इंडक्शन बिजली की खर्च होती। ये देखिए टिफ़िन का पुराना ढक्कन, इसका भी यूज़ हो गया। टिफ़िन फट गई थी फ्रेंड्स, तो उसमें हमने पौधे लगा दिए और इस ढक्कन को देखिए कितना अच्छा सा कवर बन गया हमारे छोटे से घड़े। पूजे वाले घड़े जो होते हैं उन्हें मैं बाद में धुलकर कभी-कभी पहले फेंक दिया करती थी फ्रेंड्स, या पौधे लगा देती थी। तो बहुत सारे पौधे वाले घड़े तैयार हो गए हैं, तो इसको धुलकर मैंने पानी में यूज़ कर लिया। क्योंकि देखिए आप तो जानते हैं कि प्रसाद वगैरह हम खाते हैं तो ये भी एक तरह का भगवान का प्रसाद है। और ये ऊपर से दूध डालकर ये हमारी अच्छे से कॉफ़ी तैयार हो गई। थोड़ा दूध बचा है उसे हम जग में ही रख दिए, भगोने में नहीं बनाए थे। और बाद में हस्बैंड की चाय बनाएंगे नाश्ते के साथ। और इस तरह से फिर हम इसमें थोड़ा सा खाने वाला सोडा डालेंगे और डालने के बाद हल्का सा इसे मिला देंगे। सोडा की मात्रा बहुत ही कम रखिएगा। और मिलाते ही देखिए इसका कलर चेंज हो गया और परफेक्ट हमारा ये तैयार हो गया। एक तरफ हमने लिया है इडली बनाने वाला मोल्ड, उसे हमने पानी लगा कर रख दिया गर्म होने के लिए। और दूसरी तरफ थोड़ा सा घी डाला है और घी डाल के अपने बर्तन को अच्छे से ग्रीस कर देंगे। हाथ को ही लगा लिया फ्रेंड, क्योंकि ब्रश वगैरह लगाते मुझे इतना अच्छा नहीं लगता जितना मैं हाथ से अपने यूज़ करके लगा लेती हूँ। morning का समय है, थोड़ा सा देखिए बिखर गया तो भी मैंने हाथ से उसके शेप को सही कर लिया। एक प्लेट के नीचे रखा है और ऊपर मोल्ड। यहाँ मैं तड़का फटाफट तैयार कर दे रही हूँ। तड़का तैयार था फ्रेंड, हमें मिर्च नहीं मिल रही थी, साबुत मिर्च। जल्दी जल्दी में किचन में मुझे कोई चीज़ दिखाई नहीं पड़ती क्योंकि मैंने चश्मा नहीं लगाया है। तो सुबह उठते ही जैसे नहा के आए तुरंत रसोई में आ गए, चश्मा नहीं लगाया। ये तड़का तैयार हो गया। अब कढ़ाई में जो तेल है उसे इसी तरह छोड़ देंगे, बाद में सब्जी में यूज़ हो जाएगा। ये इडली देखिए हमारी तैयार हो गई। आप सोच रहे होंगे एल्युमिनियम को कैसे इंडक्शन पर बनाया। फ्रेंड एल्युमिनियम पर नहीं ये बना, इंडक्शन पर नहीं बना है, इसे गैस पर से हमने साइड चेंज की थी क्योंकि वहाँ कैमरा लगा नहीं था फ्रेंड्स, न दिख पाता आपको। ये देखिए जो भुना सत्तू था ये भी तैयार हो गया। ठंडा होते इसे निकाल लूँ और बर्तन को दे दूँ धुलने के लिए, ताकि बर्तन का काम कम हो जाए फ्रेंड्स, फटाफट हो जाए। और इस तरह से चम्मच का पिछला हिस्सा लीजिए या आप फोक का, और फटाफट अपनी इडली को ठंडा होते ही निकाल दीजिए और चटनी के साथ सर्व कर दीजिए। इस तरह से टेस्टी सा नाश्ता हम हस्बैंड वाइफ दोनों के लिए तैयार हो गया और सर्वेंट का अभी तैयार करना बाकी है। मैंने फिर से इडली के सांचे लगा दिए ताकि उसके लिए भी नाश्ता तैयार कर दूं। morning में वो आ जाती है और घर घर उसे काम करना होता है तो भूखी ना लौट जाए, इसलिए हम अक्सर उसका नाश्ता अपने नाश्ते के साथ ही बना देते हैं, है ना। इस तरह से हमेशा आपको ऐसा करना चाहिए, जो भी आपके यहाँ काम करने आए थोड़ा इतना तो हो कि उसे आप चाय नाश्ता तो खिला सकें, क्योंकि पूरे दिन तो आप जानते हैं वो काम करते रहते हैं। काम करने के बाद कुछ बर्तनों को वो सेट करके चली गई और कुछ को टब में रख दिया उसने धुलकर। अब मैं आई हूँ लॉन्ड्री को देखने, तो हमने एक बार लगा दिया था सोफ़ा के कवर, उसे चेक कर ली, वो तैयार बन गई। अब देखिए फिर मैं बेडरूम में आई हूँ और आपको दिखा रही हूँ। ये है कुछ वाइट कुशन्स और शर्ट्स इनके, जो वाइट यानी लाइट कलर के हैं, उसके पैकेट्स को निकालिए, में से कुछ भी हो तो निकालिए। वैसे मेरे हस्बैंड के पैकेट में कुछ भी नहीं रहता, ना वो पर्स ले जाते हैं ऑफिस में, क्योंकि आप जानते हैं केवीएस तो घर के पास ही होता है, जब उन्हें ज़रूरत होती कहीं जाना तो वो पर्स वगैरह मंगवा लेते हैं, इसलिए उनका जेब या शर्ट की जेब हमेशा खाली रहती है। पेन वगैरह कभी-कभी रहती, चाबियां वो लाते हैं तो अपना तुरंत अलग रख देते हैं, तो मुझे इतनी चेक करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। फिर भी मैं हमेशा चेक कर लेती हूँ, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि गलती से भी मशीन में कोई चीज़ चली ना जाए, है ना फ्रेंड। उसके बाद आप सिंगल सिंगल करते हुए कपड़े को डालिए, ताकि एक साथ जब आप कपड़े को एक साथ डालते हैं तो धो के भी जब कपड़े निकलते हैं तो एक दूसरे में फंस जाते हैं और कपड़े खिंच जाते हैं। अगर आपकी ब्रा वगैरह हो या ब्लाउज़ हो जिसमें हुक लगा हो तो उन्हें आप बटन लगाकर या बंद करके ही कपड़े में डालिए, नहीं तो हुक वगैरह कहीं भी किसी कपड़े में, साड़ी में फंस जाएंगे। साड़ी वगैरह अलग से आप धोया कीजिए और जैसे बिना बटन वाले सूट्स वगैरह हैं उन्हें अलग से धुलिए फ्रेंड्स। हमेशा डिवाइड करके कपड़े धोना चाहिए। लाइट कलर का ये कपड़ा देखिए, लाइट मेरा है टू बाई टू का सूट, इसे भी मैं अलग कर दूंगी। अब आई हूँ मैं, देखिए इस तरह के बोतलों में मैं भर के रखती हूँ सर्फ, जिससे इजी रहता है हमें निकालना। इसे अगर आप न्यू कमर्स हैं तो थोड़ा चाहते हैं तो नाप के डाल दीजिए इस कपड़े में या सॉक्स में। वैसे तो जनरली मैं बोतल लगाती हूँ और डाल लेती हूँ, क्योंकि काम करते करते हमें 35 से 40 साल हो गए काम करते करते, तो हैबिट हो गई है फ्रेंड्स। पर नए बच्चे हैं तो हमेशा मेज़र करके ही डालें। इस कपड़े में, कॉटन के कपड़े में अगर आप बांध रहे हैं तो इस तरह से बांध दीजिए। यदि हो सके तो आप एक पुराना सॉक्स रखिए जिसमें इस तरह से सर्फ डालिए और लॉक कर दीजिए। लॉक करके जब आप डालेंगे तो जैसे ही सर्फ में दाने वगैरह हैं, एरियल वगैरह के अंदर बड़े-बड़े, तो वो जाके हमारे पैंट वगैरह के कलर को ख़राब करने का डर रहता है फ्रेंड्स। इतने मोटे दाने इसके होते धुलते नहीं, इसलिए इस तरह से आप कर लीजिए। इसमें जो थोड़ा सा हम पानी डाल रहे हैं फ्रेंड्स, ये नींबू के छिलकों को बॉयल करके बना हुआ पानी है। हम 15 से 20 दिन के नींबू के छिलकों को लेके बॉयल कर लेते हैं, फिर एक बोतल में छान कर रख लेते हैं। इस लिक्विड का इस्तेमाल कपड़ों के लिए करते हैं क्योंकि ये बैक्टीरिया फ्री कपड़ों को कर देता है और नींबू की भींगी भींगी स्मेल आती है।
फ्रेंड, अब हम चलते हैं अपना नाश्ता करने।
है ना मज़ेदार?
और आपको हमारा video कैसा लगा, कहाँ से आप मेरा video वॉच कर रहे हैं, मुझे ज़रूर कमेंट कर कर बताइएगा। ये मेरा morning व्लॉग था फ्रेंड्स। और इस तरह से अब हम evening में आएंगे और अपने बचे हुए काम को पूरा करेंगे। तब तक हम चल रहे हैं nashta करके रेस्ट के लिए। फ्रेंड्स, आप अपने morning में क्या-क्या सवेरे करते हैं और कैसे मैनेज करते हैं, ये ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। क्या मुझे इस तरह से काम करना चाहिए या कोई नई चेंजेस लाना चाहिए, आप ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा ताकि मुझे भी अच्छा लग सके। मिलते हैं नेक्स्ट video में।